हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली जूनियर असिस्टेंट के बारह सौ बासठ पोस्ट के लिए प्रैक्टिस सेट्स आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो उसी संबंध में छह प्रैक्टिस सेट्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो दो चीज़ें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, मैं शायद दो तीन दिन से उसमें रीजनिंग के आंसर्स की आंसर की नहीं डाल पा रहा था, तो आज शाम को आपको वो आंसर की मिल जाएंगी। प्रैक्टिस सेट छः में मैंने डाल दिए हैं, तो वो आप जाकर अभी देख लीजिएगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन का कल काफ़ी ज़्यादा डाउट आ रहा था, जो भौरे वाला प्रश्न था कि भौरा का इसमें कौन सा पर्यायवाची नहीं है। तो उसमें देखिए शायद गलती से मैंने शिलीमुख बता दिया था। शिलीमुख देखिए भौरे का भी होता है, शिलीमुख में तीर का भी पर्यायवाची होता है, वो ठीक था, लेकिन उसमें आंसर जो है वो द्विरद होगा, ऑप्शन डी। ठीक है, द्विरद आपका हाथी का पर्यायवाची होता है। तो मैंने आपको एक चीज़ और बता दूं, वो मैंने कमेंट कर दिया, कमेंट में पिन कर दिया है सही आंसर, तो आप लोग देख लीजिएगा। जिन लोगों ने मुझे उसके लिए कमेंट किया था उनका धन्यवाद, ताकि हमें सही आंसर मिल पाया। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं पहला प्रश्न, मतैक्य किस संधि का उदाहरण है। ठीक है, तो मतैक्य की अगर बात करें, इसकी ट्रिक भी होती है, अगर आपको शब्द के बीच में कहीं ए की मात्रा दिखाई दे या औ की मात्रा दिखाई दे तो वहां पर वृद्धि स्वर संधि होती है। तो ऑप्शन तो इसमें आंसर आपका वृद्धि संधि होगा। तो देखिए इसमें रूल कौन सा लगता है, यदि छोटा आ बड़ा आ, ठीक है, प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण आपका या तो छोटा आ हो या बड़ा आ हो, और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आपका क्या हो, ए आई हो या फिर ओ औ हो, तो आपका क्या बनेगा, बड़ा ए बनेगा और औ बनेगा। जैसे महौषध, महा प्लस औषध में क्या बनेगा, महौषध। सदा प्लस एव में क्या बनेगा, सदैव। ठीक है, इस तरीके के शब्द इससे बनते हैं, तो बहुत टफ नहीं है ये भी। इसकी ट्रिक वैसे यही है, अगर शब्द के बीच में आपको ए या औ की मात्रा दिखाई दे तो आपका वृद्धि संधि वहां पर होती है। गोद लिया हुआ पुत्र, तो गोद लिए हुए पुत्र को दत्तक बोला जाता है। पति पत्नी के जोड़े को दंपति बोला जाता है। दत्तचित्त वो होता है जो मन लगाकर या बहुत ध्यान से अपना काम करता हो, और त्याज्य जिस जो त्यागने योग्य हो उसे त्याज्य बोला जाता है। अगला, मंदिर मदिरा, मंदिरा माफ कीजिए, मंदिर मंदिर और मंदिरा युग्म का उपयुक्त अर्थ वाला युग्म कौन सा होगा? तो मंदिर आपका होता है देवालय और मंदिरा होता है अश्वशाला। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही होगा। श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द के जोड़े को पहचानिए, तो इसमें कौन सा है? संसार जगत ठीक है, दिन दिवस भी ठीक है, शाम संध्या भी ठीक है, लेकिन अपेक्षा और उपेक्षा ये आपके एक तरह से जोड़ा सही नहीं। वसुधा शब्द का अर्थ बताइए, तो सिंपल है, वसुधा आपकी धरती का पर्यायवाची है। इसके अलावा धरती के कुछ और पर्यायवाची अचला है, ठीक है, रत्नगर्भा है, भू धरा, ये सारे धरती के पर्यायवाची आपके। इसके अलावा कुछ और बता देता हूँ, काफी पूछता है क्योंकि इसलिए इंपॉर्टेंट है। मेदनी, मेदनी काफी पूछा जाता है, मेदनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मेदनी इसका बहुत, एक धरित्री, ठीक है, धरित्री भी इसी का पर्यायवाची है। इसके अलावा ईला, ईला भी आपका धरती का पर्यायवाची माना जाता है, और अवनी, अवनी भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो यही सब पर्यायवाची आपके धरती से लगातार पूछता रहता है।
आगे, निम्नलिखित में कौन सा उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए इच्छुक, उत्सुक और लालायित, ये सारे आपके उत्कंठित के पर्यायवाची है, लेकिन अभिलाषा इसका पर्यायवाची नहीं है। आगे चलते हैं, चिरंतन शब्द का हमें vilomshabd चुनना है, तो चिरंतन मतलब जो लगातार चलता जा रहा है और नश्वर मतलब जो नष्ट होने योग्य है, तो आपका चिरंतन का क्या होगा? नश्वर, ऑप्शन बी। अगला, बैठक में कौन सा प्रत्यय है? तो ये भी देखिए काफी पूछता रहता है बैठक, तो इसमें का प्रत्यय है, ठीक है, अक नहीं है, का प्रत्यय है, खाली याद रखिएगा, बैठ प्लस का। अमी का तत्सम रूप क्या है? तो सिंपल है, अमी किसका तद्भव है? अमी अमृत का तद्भव शब्द है। चारपाई शब्द है, तो चारपाई जो शब्द होता है ये योगरूढ़ शब्द होते हैं, मैं आपको बता चुका था। ज्यादातर बहुव्रीहि समास के उदाहरण जो होते हैं बहुव्रीहि समास के, वो योगरूढ़ शब्द की श्रेणी में आते हैं, जैसे पीतांबर, जलज, लंबोदर, दशानन, नीलकंठ, ये सभी आपके ज्यादातर योगरूढ़ शब्दों की श्रेणी में आते हैं। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर सही होगा। हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है। अब देखिए यहाँ से फिर से ये इसमें कौन सा कारक है, तो इसमें देखिए ये यूपी lekhpal की परीक्षा में प्रश्न आया था कि हरि मोहन को रुपए देता है, तो उसमें बहुत सारे डाउट आए थे कि हरि मोहन को रुपए देता है कि जहां पर दान का भाव होता है वहां पर आपका संप्रदान कारक होता है। कुछ लोग ये कह रहे थे कि जहां पर एक बार बस देने देने का होता है वापस नहीं लिया जाता वहां पर संप्रदान कारक होता है। तो यहाँ पर देखिए इस बुक में तो इन्होंने इसका आंसर कर्म कारक दिया है कि हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है, तो यहाँ पर आपका कर्म कारक। कर्म वाच्य में प्रधान होता है, तो कर्म वाच्य में आपका क्या प्रधान होता है? तो सिंपल है, डेफिनेशन में ही ये कर्म वाच्य में आपके कर्म की प्रधानता होती है। सदा एक वचन में प्रयोग होने वाले शब्द कौन से हैं? तो इसमें देखिए जो सहायता है, ठीक है, सहायता आपका सदा एक वचन में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा देखिए पौधा, पुस्तक, लड़का, ये सभी जितने हैं ये बहुत सारे आपके क्या है बहुवचन में आराम से बदल जाएंगे। पौधे का क्या होगा? पौधे, पुस्तक का पुस्तकें, लड़के का लड़के का लड़के। तो इस तरीके से सहायता जो शब्द है ये एक वचन में ही यूज होगा। निम्न विकल्पों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो अगर आप देखेंगे इसमें पुल्लिंग शब्द कौन सा है, तो पक्षी जो शब्द है ये आपका पुल्लिंग शब्द है, बाकी चील, कुर्सी और राशि ये सभी स्त्रीलिंग शब्द की श्रेणी में आते हैं। आगे चलते हैं। माँ सुबह नाश्ता बनाती है, इस वाक्य इसमें कौन सा क्रिया विशेषण है? तो यहाँ पर आपका कालवाचक क्रिया विशेषण होगा क्योंकि यहाँ पर समय का बोध हो रहा है, ऑप्शन ए। आलस शब्द का विशेषण क्या होगा? तो आलस से क्या बनेगा आपका? आलस से बनेगा आलसी, ऑप्शन ए, कि वो तो बहुत आलसी व्यक्ति है, तो कैसा व्यक्ति है? आलसी व्यक्ति है। तो देखिए विशेषण की लिस्ट मैंने टेलीग्राम ग्रुप में डाली हुई है कि शब्द से कौन सा विशेषण बनता है, तो आप जाकर वो डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर वो पड़ा हुआ है टेलीग्राम ग्रुप में। प्रयोग की दृष्टि से सर्वनाम के कितने भेद हैं? तो प्रयोग की दृष्टि से अगर हम बात करेंगे तो ये पहले भी हम देख चुके हैं, इसके छह भेद होते हैं आपके: पुरुषवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो ये सभी आपके छह सर्वनाम के भेद हो गए।
निम्न में संज्ञा शब्द है, तो इसमें संज्ञा शब्द कौन सा है? तो देखेंगे अगर आप, जो गंगा शब्द है ये आपका एक संज्ञा शब्द की श्रेणी में आता है। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। बाकी नीला, पुराना, मोटा, ये सभी किसके एग्जाम्पल है? विशेषण के एग्जाम्पल है। जैसे पुराना कपड़ा, ठीक है, नीला बस्ता, मोटा व्यक्ति, इस तरीके से आपकी ये संज्ञा की विशेषता बता रहे हैं। लेकिन गंगा जो शब्द है ये आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। वर्तनी की दृष्टि से दिए गए विकल्पों में से अशुद्ध छांटिए। तो इसमें देखिए अशुद्ध आपका कौन सा है, अगर हम ढंग से पढ़ेंगे, व्यंग जो शब्द है ये आपका अशुद्ध है, व्यंग्य होता है, ठीक है, व्यंग्य, आधा गा और या आता है लास्ट में, व्यंग्य याद रखिएगा। शाह वर्ण किसके योग से बनता है? तो शाह जो शब्द है यह मैं आपको बता चुका हूं किसका था, ये संयुक्त व्यंजन की श्रेणी में आते हैं, चार व्यंजन, शाह, त्रा, ज्ञा और श्रवण कुमार वाला श्रा। तो शाह जो बनता है ये आपका का और शाह, ठीक है, हलंत के साथ का और षटकोण वाले शाह से बनता है। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर सही होगा, ठीक है, ऑप्शन ए। गागर में सागर उक्ति किस कवि के लिए प्रसिद्ध है? तो गागर में सागर मतलब जो कम शब्दों में बहुत ज्यादा बात कह जाते हैं उसके लिए प्रसिद्ध है, और कौन है? बिहारी लाल जी, ऑप्शन सी इनके लिए ये प्रसिद्ध। अब देखते हैं गद्यांश। मानव के पास समस्त जगत को देखने परखने के दो नजरिए हैं, एक आशावादी और दूसरा निराशावादी। इसे सकारात्मक और नकारात्मक दृष्टि भी कहते हैं। जो आशावादी या सकारात्मक मार्ग पर चलते हैं वे सदैव आनंद की अनुभूति प्राप्त करते हैं तथा निराशावादी या नकारात्मक दृष्टि वाले दुख के सागर में डूबे रहते हैं और सदा अपने आप को प्रस्थापित करने के लिए तर्क क्रिया करते हैं। वे भूल जाते हैं कि तर्क और कुतर्क से ज्ञान का नाश होता है एवं जीवन में विकृति उत्पन्न होती है। आशावादी कभी तर्क नहीं करता, फलस्वरूप वह आंतरिक आनंद की प्रतीति करता है। वह मानता है कि आत्मिक आनंद कभी प्रहार या काटने की प्रक्रिया नहीं है। किसी परंपरा का विरोध करने से ही प्रतिभा ऊपर नहीं उठती, विरोध से नाश होता है। इसीलिए जगत में सदा आशावाद ही पनपा है, उसने ही महान व्यक्तियों का सृजन किया है। निराशावाद या नकारात्मक की नींव पर कभी किसी जीवन प्रासाद का निर्माण नहीं हुआ। तो इसमें आशावाद की बात की गई है, पॉजिटिविटी की बात की गई है। अब इसमें देखते हैं कौन सा आपके प्रश्न किस किस तरीके से बनाए हैं। तो नकारात्मकता से क्या आशा है? तो यहाँ पर नकारात्मकता आपने देखा होगा निराशावाद, लास्ट में लिखा ही है, देखिए निराशावाद या नकारात्मक की नींव पर कभी। तो निराशावाद, नकारात्मकता का यहाँ पे किससे इन्होंने एक तरह से कंपेयर किया है? निराशावाद से। निराशावादी दुख के सागर में डूबे रहते हैं और सदा अपने आप को प्रस्थापित करने के लिए तर्क किया करते हैं। के लिए क्या कहा जा सकता है? तो इसके लिए क्या कहा जा सकता है कि निराशा कुंठा और प्रवंचना की जननी है, ठीक है। निराशावादी का चेहरा चिंता की रेखाओं से घिरा रहता है, ठीक है। निराशावादी व्यक्ति दूसरे के आनंद से दुखी रहते हैं। तो इसमें देखिए सारे ही आपके ऑप्शन यहाँ पर हम इससे इन्फर कर सकते हैं। आत्मिक आनंद से यहाँ पर क्या आशा है इस इसके हिसाब से, तो यहाँ पर आत्मिक जो आनंद है इससे आशा है आह्लाद से, ठीक है, आह्लाद ऑप्शन ए।
अगला, निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ खुशामद करना है? तो किस मुहावरे का अर्थ आपका खुशामद करना यहाँ पर होगा? किसी के नखरे उठाना, ठीक है, नखरे उठाना। नाक में दम करना मतलब जो बहुत तंग कर देता है आपको, उसके लिए नाक में दम आता है। नाको चने चबाना मतलब बहुत तंग होना। अगला, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, बिनु पानी साबुन बिना निर्मल करत सुभाए। तो इसमें हमसे पूछा है कि कौन सा अलंकार होगा, तो यहाँ पर आपका विभावना अलंकार का ये एग्जाम्पल है। तो देखिए विभावना अलंकार एक्चुअल में होता कहाँ है? बेसिकली देखिए जहां पर कारण के ना होते हुए भी कार्य का होना पाया जाता है, अर्थात कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति का वर्णन हमारा विभावना अलंकार कहलाता है। जैसे एक तो एग्जाम्पल आपका ये हो गया, इसके अलावा एक तुलसीदास जी का और एग्जाम्पल है, वो भी पढ़ लेते हैं। बिनु पग चले सुने बिनु काना, कर बिनु करम करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु बाती बक्ता बड़ जोगी। ठीक है, इसमें क्या होता है आपका कारण के ना होते हुए भी कार्य का बताया जा रहा है। जैसे मैं आपको समझाता हूं कि वह यानी भगवान बिना पैरों के चलता है, बिना कानों के सुनता है और बिना हाथ के अलग अलग प्रकार के कर्म करता है, बिना मुख के सभी रसों का भोग करता है और बिना वाणी के वक्ता है। तो इसीलिए यहाँ पर आपका विभावना अलंकार होगा। फिर से बता देता हूं एक बार बोल के, बिनु पग चले सुने बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु बानी बक्ता बड़ जोगी। ठीक है, तो ये आपके तुलसीदास जी की रचना थी। दी गई पंक्तियों में रस बताइए। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। तो इसमें देखिए अगर आप देखेंगे, हमने मैंने पूरे आपको सभी रस के स्थायी भाव भी बताए थे, अगर आप उससे इसमें मिलाएंगे तो साफ दिख रहा है यहाँ पर क्या है, वीर रस है, क्योंकि यहाँ पर एक उत्साह का भाव है। अगला, यह जूते अच्छे हैं, यह वाक्य कहाँ पर अशुद्ध है? तो अगर आप देखेंगे तो यह वाक्य कहाँ पर अशुद्ध है, तो देखिए यह नहीं आएगा, ये आएगा, ये जूते अच्छे हैं। ठीक है, तो यह यहाँ पर ये अशुद्ध है। सुपुरुष में कौन सा समास है? तो सुपुरुष में देखिए कौन सा समास है, तो यहाँ पर आपका कर्मधारय समास है। ठीक है, कर्मधारय, इसका अर्थ क्या होगा आपका सुपुरुष का मतलब सुंदर पुरुष। ठीक है, सुंदर पुरुष, इसलिए यहाँ पर इसमें और होता क्या है सुपुरुष में, इस कर्मधारय समास में एक पद आपका क्या होगा, पहला पद विशेषण होगा और दूसरा पद क्या होगा, विशेष्य होगा। ठीक है, तो सुपुरुष में आपका कर्मधारय समास होगा। जो कानून के विरुद्ध हो, तो इसे क्या बोलेंगे, जो कानून के विरुद्ध हो उसे क्या बोला जाता है, उसे बोला जाएगा अवैध। जो वैध होता है वो लीगल होता है, जो इलीगल होता है वो क्या होता है, अवैध, यानी कानून के विरुद्ध। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही होगा। बाकी ये प्रश्न आप देख लीजिए सारे, फिर से इसका आंसर मैं आज डाल दूंगा अभी हाथ में थोड़ी देर में नीचे। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं हम अपना सामान्य जानकारी।
निम्नलिखित में से सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह शहर कौन सा था? तो मैंने कल पूरी डिटेल में इसके बारे में बात की थी, ये था लोथल। लोथल कहाँ पर स्थित है? वर्तमान में ये गुजरात में स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित था? ये भोगवा नदी के किनारे स्थित था। उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी खोज एस आर राव जी के द्वारा की गई है और ये गुजरात का बहुत फेमस है, या हम कह सकते हैं हड़प्पा सभ्यता का बहुत फेमस बंदरगाह था। यहाँ से हमें बहुत सारी चीजें भी मिली हैं, जैसे हमें एक कांसे का बना पैमाना भी यहाँ से मिला है और एक टैंक लाइक स्ट्रक्चर हमें यहाँ से मिला है, टैंक जैसा स्ट्रक्चर मिला है, ठीक है। तो इस तरीके की खोज हमें मिली है। कालीबंगा कहाँ पर है? कालीबंगा राजस्थान में है। और, और ये कौन सी नदी घाटी में था? मैंने बताया था घग्गर हाकरा नदी घाटी में मौजूद है। क्यों फेमस था? यहाँ से हमें देखिए हवन कुंडों के और जुते हुए खेत के अवशेष कालीबंगा से मिले हैं, तो राजस्थान में है, याद रखिएगा। धौलावीरा भी बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, क्यों बताऊंगा। धौलावीरा जो साइट है ये है गुजरात में ही स्थित है। धौलावीरा से ही हमें हड़प्पा सभ्यता के वाटर कंजर्वेशन टेक्निक यानी पानी के संरक्षण की विधियों का हमें यहाँ से जिक्र मिलता है, यहाँ, यहाँ से हमें उसके अवशेष मिलते हैं। धौलावीरा की बात करें, देखिए जो बाकी जितने हड़प्पा के शहर थे वो ज्यादातर दो भागों में बटे हुए थे, एक ऊंचा शहर या अपर टाउन और एक लोअर टाउन। लेकिन जो धौलावीरा था ये आपका तीन भागों में बटा हुआ था, तो ये एक अपवाद है, इसको याद रखिएगा। बाकी राखीगढ़ी और बनावली दो हरियाणा की बहुत फेमस साइट है, ठीक है, राखीगढ़ी और बनावली दोनों याद रखिएगा। आगे घटोत्कच जिसने 280 से 320 ईस्वी में राज किया वो किस साम्राज्य का राजा था? तो घटोत्कच की अगर बात करें तो इसका देखिए जो सोर्स अगर मैं आपको बताऊं सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स क्या है, जो समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति आप सभी ने सुनी होगी, ठीक है, उसमें क्या है जो पूरा गुप्त वंश है उसकी एक वंशावली की बात की गई है। तो पहली बात तो इसका आंसर क्या होगा, ये गुप्त वंश से संबंधित है। गुप्त वंश की स्थापना श्रीगुप्त के द्वारा की गई थी और उसी प्रयाग प्रशस्ति में यह लिखा है कि श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी जो था वो था घटोत्कच, जो कि उनके पुत्र थे। तो इन्होंने 280 से 320 ईस्वी में राज किया था, ठीक है। समुद्रगुप्त तो सबको पता ही है, भारत का नेपोलियन उनको बोला जाता है, ठीक है। वी ए स्मिथ ने उनको भारत का नेपोलियन बोला है, ठीक है, वी ए स्मिथ। और एक चीज और पूछता रहता है कि जो प्रयाग प्रशस्ति है वो किस लिखी किसने है, तो इसके दरबारी कवि थे समुद्रगुप्त के, कौन, हरिसेन, उनके द्वारा ये लिखी गई है। आगे थियोसॉफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो H P Blavatsky and colonel H S Olcott, ठीक है, madam Blavatsky and colonel Olcott इसके संस्थापक थे, तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही होगा। इसकी स्थापना 1875 में इनिशियली आपके कहां पर, अमेरिका के न्यूयॉर्क में की गई थी। बाद में 1882 में भारत के अडियार में, जो कि मद्रास में स्थित है, वहां पर इसका ऑफिस खोला गया। और आपको पता होगा जो एनी बेसेंट थी जी थी वो भी इससे काफी संबंधित थी। एनी बेसेंट जी ने होम रूल लीग की स्थापना भी की है, जिसको दो भागों में बांटा गया था। साउथ में उसका जो लीड किया था वो एनी बेसेंट जी ने किया था और जो मुंबई और पुणे वाले क्षेत्र में उसको लीड किया था वो बाल गंगाधर तिलक ने किया था। तो एनी बेसेंट जी इससे जुड़ी हुई थी, याद रखिएगा। इसके अलावा एनी बेसेंट जी क्यों फेमस है, तो ये किसी भी कांग्रेस सेशन को अध्यक्ष करने वाली, किसी भी कांग्रेस सेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला थी और 1917 के कलकत्ता के अधिवेशन में इन्होंने कांग्रेस के सेशन की अध्यक्षता की थी। बात करें पहली भारतीय महिला की, तो पहली भारतीय महिला थी श्रीमती सरोजनी नायडू जी, जिन्होंने 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, इसकी वजह से फेमस है। इसके अलावा देखिए इनका कुछ समाचार पत्रिका या पैम्फलेट वगैरह पूछ लेता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। एक तो है कॉमनवील, वो सब आपने सुना होगा कॉमनवील, और एक है न्यू इंडिया, ठीक है, कॉमनवील और न्यू इंडिया, इन दोनों को जरूर याद रखिएगा। तो यही संबंधित फैक्ट्स थे जो एनी बेसेंट जी से लगातार पूछता रहता है। अगला देखते हैं जस्टिस रानाडे जी क्यों फेमस है। जस्टिस रानाडे आपको पता है जो गोपाल कृष्ण गोखले थे, उनको, इन्हीं को जस्टिस रानाडे को अपना पॉलिटिकल गुरु माना करते थे और महात्मा गांधी जी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना गुरु मानते थे। 1878 के वर्नैक्युलर प्रेस एक्ट को वायसराय किसके कार्यकाल के दौरान निरस्त कर दिया गया था? तो देखिए लाया कौन था, लाया था इसको लिटन, लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में ये लाया गया था, जिनका कार्यकाल 1876 से 1880 तक था। लेकिन उनके बाद आते हैं लॉर्ड रिपन, और लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में इसको निरस्त कर दिया जाता है। तो अठारह सौ बयासी में इसको हटा दिया गया था, ठीक है, अठारह सौ बयासी में। इसके अलावा बात करें देखिए अगर लिटन से भी बहुत ज्यादा फैक्ट्स पूछता रहता है, तो पहला जो दिल्ली दरबार था, ठीक है, पहला दिल्ली दरबार लॉर्ड लिटन के का, कार्यकाल में ही हुआ है 1877 में दिल्ली में। और वहीं पर जो क्वीन थी, जो रानी थी ब्रिटेन की, उनको कैसर हिंद, ठीक है, कैसर हिंद का टाइटल दिया गया। इसके अलावा देखिए मैंने, अगर आपने मेरे पिछले वीडियो देखे होंगे, मैंने वहां पर अकाल के लिए कमीशनों की बात की थी। अकाल के लिए कुछ कमीशन बैठाए गए थे, उसमें था पहला कमीशन आपका रिचर्ड स्ट्रेची कमीशन, ठीक है, तो Richard Strachey commission Lord Lytton के कार्यकाल में ही बनाया गया था। अब बात करते हैं लॉर्ड रिपन की। रिपन से भी बहुत प्रश्न बनते हैं। तो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में ही 1881 में भारत में पहला फैक्ट्री एक्ट आया है, ठीक है, 1881 में पहला फैक्ट्री एक्ट। इसके अलावा पहली ऑर्गेनाइज्ड सेंसस जो करी गई थी, पहला ऑर्गेनाइज्ड जनगणना की गई थी अठारह सौ इक्यासी बयासी में, वो भी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में ही की गई है। इसके अलावा एक हंटर कमीशन आपने सुना होगा जो प्राइमरी एजुकेशन से संबंधित था, हंटर कमीशन, वो भी अठारह सौ बयासी में इन्हीं की कार्यकाल के दौरान आया था। हंटर कमेटी अलग है, हंटर कमेटी जलियांवाला बाग की इन्वेस्टिगेशन के लिए बनाई गई थी, ठीक है, वो अलग है। हंटर कमीशन याद रखिएगा, वो शिक्षा से संबंधित है। इनके टाइम में एक बहुत फेमस देखिए एक कंट्रोवर्सी होती है, उसको बोला जाता है इल्बर्ट बिल विवाद। ये भी बहुत पूछा जाएगा। देखिए इसमें क्या करा था, इसमें भारतीय जज और यूरोपीय जज जो होते हैं इनको बराबर पावर दे दी गई थी कि यानी जो यूरोपीय अधिकारी हैं उस पर भारतीय जज भी मुकदमा चला सकते थे, लेकिन उन लोगों को यह मंजूर नहीं था और बाद में इसको इन्हें वापस लेना पड़ा था। इसके अलावा देखिए बात करें, लॉर्ड रिपन ने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए यानी स्थानीय स्वशासन के लिए भी बहुत ज्यादा काम किया। कुछ लोग इनको स्थानीय स्वशासन का भारत में पिता भी मानते हैं। और जो पंडित मदन मोहन मालवीय जी थे, जिन्होंने बनारस हिंदू, हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी 1915 में, उन्होंने इनके लिए एक बहुत फेमस स्टेटमेंट दिया है, उसको भी याद रखिएगा आपकी।
जो लॉर्ड रिपन थे उसको वो सबसे महान और सबसे बेस्ट या सबसे अच्छे भारत में जो वायसरॉय रहे हैं उनमें से एक थे, यानी जिनको भारत में काफी ज्यादा प्यार मिला उस तरीके के वायसरॉय ये थे। तो ये मदन मोहन मालवीय जी का रिपन के लिए स्टेटमेंट था। ठीक है, तो यही सब इनसे संबंधित फैक्ट हो गए। डफरिन तो आपको पता ही है, डफरिन के टाइम में ही कांग्रेस की स्थापना हुई अठारह सौ पिचासी में। नंदा देवी चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नंदा देवी आपको पता ही होगा, ये उत्तराखंड में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत के प्रसिद्ध तीर्थ स्थान तिरुट्टनी से होकर बहती है? तो देखिए तिरुट्टनी जो तिरुट्टनी मुरुगन इसका पूरा नाम है, तिरुट्टनी मुरुगन मंदिर, और ये तमिलनाडु के तिरुवल्लुवर जिले में स्थित है। ठीक है, तिरुवल्लूर जिले में स्थित है और यहाँ से नंदी नदी आपकी बहती है। ठीक है, नंदी नदी। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा के सदस्य बने थे? तो 1946 में आपको पता है कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी, तो इसमें पूछा है आपसे मद्रास से कौन बना था, तो अम्मू स्वामीनाथन जी, ऑप्शन सी। वैसे तो ये इस तरह का प्रश्न बहुत मुश्किल ही है क्योंकि इतना तो कौन याद रख पाएगा। आगे देखते हैं, भारत के संविधान के निम्नलिखित भागों में से कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? तो सभी को पता है भाग दो, अनुच्छेद पांच से ग्यारह तक हमारा नागरिकता के प्रोविजन है। सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत संसद के पास अधिकार है नागरिकता लेने का, और कई सारे हमारे यहाँ तरीके हैं जिससे नागरिकता हासिल की जा सकती है और जा भी सकती है। इसके अलावा बात करें भाग तीन हमारा किससे संबंधित है? फंडामेंटल राइट से। भाग चार directive principle of state policy या राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और भाग चार का फंडामेंटल ड्यूटीज या मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। ठीक है, इनको याद रखिएगा। आगे चलते हैं। इसके अलावा देखिए, हाँ इसमें और भी है। भाग छह की अगर बात करें तो भाग छह जो है आपका वो स्टेट या राज्यों से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक आते हैं। भाग आठ की बात करें तो वो केंद्र शासित प्रदेश यानी संघ राज्य जो हमारे हैं उनसे संबंधित है और इसमें दो सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस तक आर्टिकल आते हैं। और भाग बारह की बात करें तो उसमें वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद, और इसमें दो सौ चौंसठ से लेकर तीन सौ ए तक अनुच्छेद आते हैं। और तीन सौ ए अनुच्छेद देखिए वो है राइट टू प्रॉपर्टी। पहले मैंने आपको बताया था जो संपत्ति का अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स था, लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन से सन उन्नीस सौ अठहत्तर में उसे हटाकर एक लीगल राइट बना दिया गया, वैधानिक अधिकार बना दिया गया अनुच्छेद तीन सौ का में, तो वो इसी संविधान के भाग बारह का पार्ट है। ठीक है, आगे चलते हैं। भारतीय संसद के परिप्रेक्ष्य में शून्यकाल किसे कहते हैं? तो जीरो आवर बोला जाता है प्रश्नकाल के तुरंत बाद का समय, और ये दोपहर बारह बजे से शुरू होता है। ग्यारह से बारह बजे तक का टाइम जो होता है वो क्वेश्चन आवर या प्रश्नकाल कहलाता है, उसके ठीक बाद का समय ये जीरो आवर या शून्यकाल कहलाता है। तो इसको ये, और ये इंडियन इनोवेशन है, ठीक है, भारतीय संसद ने ही इसको इनोवेट किया है। भारत के संविधान का भाग चार स्पष्ट रूप से राज्य से निम्नलिखित से किसके प्रति सुरक्षा देने की आशा नहीं रखता है? तो इसमें देखिए, इसमें पूछा है किससे नहीं रखता है, तो बात करेंगे आप 6 से 14 वर्ष के बालकों की निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दिलवाना। तो इसमें देखिए ये उनके माता पिता का कर्तव्य होता है, ना कि राज्य का। तो इसमें देखिए जो इनके पेरेंट्स होते हैं उनका अधिक, उनका एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने बच्चों को इस एज ग्रुप में अगर वो है, इस ब्रैकेट में है तो शिक्षा दिलवाएं। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही होगा। बाकी आजीविका के पर्याप्त साधन ठीक है, धन और उत्पादन के साधनों का संकेंद्रण नहीं, यानी कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ नहीं होना चाहिए, ये महात्मा गांधी भी मानते थे। समान कार्य के लिए समान वेतन, यानी equal pay for equal work. इनमें से कौन सी एक भारतीय भाषा नहीं है? तो अगर बात करेंगे कौन सी भारतीय भाषा नहीं है, मैंने आपको बताया था संविधान के 8वीं अनुसूची में या शेड्यूल 8 में हमारी 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, ठीक है। और उसमें अगर आप देखेंगे इसमें कौन सी नहीं है आपसे पूछा है, तो इसमें सिख की कोई भाषा नहीं है। टोटल शुरू में 14 भाषाएं थी, उसके बाद 21वां संविधान संशोधन आया, फिर 71वां आया और फिर 92वां संविधान संशोधन आया। सबसे पहले 21वें संविधान संशोधन से 1967 में सिंधी भाषा को जोड़ा गया, 71वें संविधान संशोधन से मणिपुरी, कोंकणी और नेपाली को जोड़ा गया और 92वें संविधान संशोधन से सन 2003 में बोडो, डोंगरी, मैथिली और सांथली को जोड़ा गया है। याद रखिएगा टोटल इस समय 22 भाषाएं हैं। निम्नलिखित में से राष्ट्रीय आय के लिए किसका अधिकतम योगदान है? तो इस समय किसका अधिकतम योगदान अब हो चुका है? अब सेवा क्षेत्र यानी सर्विसेज हमारे यहाँ बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है और उसका शेयर जीडीपी में लगातार बढ़ता जा रहा है। निम्नलिखित में कौन सी आर्थिक गतिविधि भारत में अधिकतम लोगों को रोजगार देती है? तो सबसे ज्यादातर हमारे यहाँ वर्कफोर्स किसमें एम्प्लॉयड है? कृषि में, और उत्तर प्रदेश का भी कमोबेश पूरा यही हाल है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सी कर प्रणाली भारत में आर्थिक विषमता को कम करने में सहायक होगी? तो कौन सी, जो हमारे यहाँ इकोनॉमिक डिस्पैरिटी बहुत ज्यादा है, अमीर अमीर बनता जा रहा है, गरीब गरीब, तो उसके उसके लिए जो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी है, कौन सी टैक्सेशन प्रणाली सबसे अच्छी यूजफुल होगी, ये प्रश्न में पूछा है। तो आपका प्रोग्रेसिव टैक्सेशन, यानी जो कम आय वाले हैं उन पर कम टैक्स, जो ज्यादा आय वाले हैं उन पर ज्यादा टैक्स, यानी जो ज्यादा कमाएगा उसे समाज के हित में ज्यादा पैसा सरकार को देना चाहिए ताकि सरकार उसको अलग अलग वेलफेयर स्कीम्स में लगाकर वापस से पंप कर सके। The wings of fire Bharat के निम्नलिखित में से किस राष्ट्रपति की आत्मकथा है? तो बहुत फेमस है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की। आगे चलते हैं। फरवरी 2023 में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने बच्चों के लिए उनके मूलभूत वर्षों में शिक्षण और अध्यापन सामग्री का शुभारंभ किया। इसका नाम क्या है? तो इसका क्या नाम है? जादुई पिटारा के नाम से। फरवरी 2023 में घोषित मिष्टी योजना किससे संबंधित है? तो देखिए मिष्टी योजना की फुल फॉर्म बता देता हूं, याद कर लीजिए, mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. तो आपको साफ पता लग रहा होगा ये किससे संबंधित है, मैंग्रोव से संबंधित है। अभी गुजरात ने इस स्कीम के तहत अपने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत गुजरात के कोस्ट पर मैंग्रोव फॉरेस्ट कवर बढ़ाने की बात भी की है। अभी गुजरात काफी चर्चा में था इसको लेकर।
पीएम प्रणाम योजना की घोषणा फरवरी 2023 में की गई, बजट में इसकी घोषणा की गई थी और ये फर्टिलाइजर वगैरह से संबंधित है, उर्वरकों से संबंधित है। ठीक है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सबसे अच्छा होगा? कृषि में रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करना। तो अब बायो फर्टिलाइजर की बात सरकार कर रही है, ऑर्गेनिक खेती या जैविक खेती की बात सरकार कर रही है, उसको प्रमोट करने के लिए इस तरीके के इनिशिएटिव सरकार के द्वारा चलाए जाते रहते हैं। और इसका अगर पूरे नाम की बात करें तो इसका पूरा नाम है PM programme for restoration awareness nourishment and amelioration of mother earth. ये इसकी पूरा नाम है प्रणाम का। ये मैंने करंट अफेयर्स में भी कवर किया है। फरवरी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फरवरी 2023 में इस पुरस्कार से महेंद्र कुमार मिश्रा जी को सम्मानित किया गया है। पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित राजा राम मोहन रॉय राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है ए बी के प्रसाद जी को। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, फरवरी 2023 का ही अवार्ड है, तो करंट अफेयर्स के साथ हम लोग लिंक कर कर पढ़ रहे हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर की। पंद्रह क्वेश्चन इसमें देखेंगे। कंप्यूटर की दुनिया शून्य और एक से निर्मित है। इन शून्य और एक को भंडारित करने के लिए प्रोसेसर के अंदर क्या लगाया जाता है? तो प्रोसेसर के अंदर ट्रांजिस्टर्स लगाए जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कंप्यूटर बाइनरी बेस पर काम करता है, जीरो और वन। ठीक है, तो ट्रांजिस्टर्स लगाए जाते हैं। ट्रांजिस्टर्स का प्रयोग कौन से कंप्यूटर की पीढ़ी में शुरू हुआ था? तो सेकंड जनरेशन में शुरू हुआ था, याद रखिए। निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर का एक भाग नहीं है? तो इसमें से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर का एक भाग नहीं है? यूएसबी। ठीक है, यूएसबी। और देखिए यूएसबी की फुल फॉर्म भी पूछता रहता है, याद रखिएगा, यूनिवर्सल सीरियल बस। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म पूछता रहता है, इसलिए बता रहा हूँ। सीपीयू की सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, रैम की रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम की रीड ओनली मेमोरी। इसके अलावा एक कैश मेमोरी भी होती है जो काफी ज्यादा तेज होती है। कौन सा केस आधारित लर्निंग एक उदाहरण है, या केस आधारित केस बेस्ड लर्निंग का उदाहरण है इसमें से? तो अगर इसमें आप देखेंगे तो के नियरेस्ट नेबर, ये हमने पहले के प्रैक्टिस सेट में भी देखा था, तो ये इसका एक केस बेस्ड लर्निंग का एग्जाम्पल है। लेजी लर्निंग एल्गोरिदम का दूसरा नाम क्या है? तो लेजी लर्निंग एल्गोरिदम का दूसरा नाम है के एन एन, यानी के nearest neighbour, option A. A dedicated computer या एक समर्पित कंप्यूटर की अगर बात करें तो क्या होता है? इसको एक को सौंपा गया और केवल एक ही कार्य है, यानी वो किसी एक काम को डेडिकेट है। मान लीजिए अगर किसी को मौसम विज्ञानी डेटा का एनालिसिस करना है तो वो मौसम से संबंधित डेटा का ही एनालिसिस करेगा, तो वो उसके लिए एक डेडिकेटेड कंप्यूटर है। अगर किसी को आप मान लीजिए बाढ़ का एनालिसिस करना है कि किसी क्षेत्र में कितनी बाढ़ आ रही है, बार बार क्यों आ रही है, तो वो बाढ़ के लिए डेडिकेटेड कंप्यूटर है। कोई भूकंप को स्टडी कर रहा है तो वो भूकंप को डेडिकेटेड कंप्यूटर है। ठीक है, तो इसको बोलते हैं डेडिकेटेड कंप्यूटर। कंप्यूटर के संदर्भ में वेटवेयर क्या होता है? तो कंप्यूटर के संदर्भ में देखिए ये हमने करा था एसएससी वाले प्रश्न में, देखिए इसलिए इन्होंने यहाँ पर डाला है, इसको बोला जाता है ह्यूमन ब्रेन। ठीक है, मानव मस्तिष्क के लिए आपका वेटवेयर शब्द का यूज कंप्यूटर के क्षेत्र में किया जाता है।
Extension file of VRML यानी वीआरएमएल फाइल का एक्सटेंशन क्या है? और वीआरएमएल देखिए होता क्या है, वर्चुअल रियलिटी मॉडलिंग लैंग्वेज। ये मैंने अभी तक आपको नहीं पढ़ाया तो इसकी फुल फॉर्म भी याद कर लीजिए, वर्चुअल रियलिटी मॉडलिंग लैंग्वेज। और इसका एक्सटेंशन क्या होता है, dot W R L, option D, dot W R L, ठीक है, वी एम एल मत लगाइएगा, डब्ल्यू आर एल होता है। अगला, इन ई एम वी कार्ड, तो E M V chip card में ई का क्या अर्थ होता है? तो ई का अर्थ होता है यूरोपे, ठीक है, यूरोपे, ऑप्शन सी। और इसका पूरा नाम अगर बात करें क्या होगा, यूरोपे मास्टर कार्ड एंड वीजा, ठीक है, यूरोपे मास्टर कार्ड एंड वीजा। चौहत्तरवां देखते हैं, एम एस वर्ड 2019 में फुट नोट इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट कीज कौन सी हैं? तो control plus alt plus F, option A. पिछहत्तरवां देखते हैं, the shortcut key control plus X used for which of the following, तो इसका मतलब क्या होता है, कट करने के लिए यूज किया जाता है, जो आपने सेलेक्ट टेक्स्ट किया है कट करने के लिए। देखते हैं कहां पर है, ऑप्शन डी में दिया हुआ है, सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को कट करने के लिए। वर्ड डॉक्यूमेंट के संदर्भ में गटर शब्द का किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो जैसे आपने अगर वर्ड में कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट किया है तो साइड में बाइंडिंग वगैरह के लिए स्पेस दिया जाता है, तो जो लेफ्ट में स्पेस रहता है बाइंडिंग के लिए उसे गटर बोला जाता है, ठीक है। तो 76 का यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा, सिलाई और बाइंडिंग के लिए एक तरफ बचा हुआ स्थान। ये भी काफी ज्यादा पूछता है प्रश्न, इंपॉर्टेंट है। जब आप एम एस एक्सेल में स्प्रेडशीट खोलते हैं तो डैश एक्सेल वर्कशीट का नाम प्रदर्शित करता है, तो कौन सी बार इसमें से जो दिया हुआ है आपको कहां पर नाम प्रदर्शित होगा, तो टाइटल बार में नाम प्रदर्शित होता है। निम्न में से कौन सा इंटरनेट बैंकिंग का एक लाभ नहीं है? तो इसमें इंटरनेट बैंकिंग का क्या लाभ नहीं है, ब्याज की उच्च दर प्राप्त करना। तो देखिए इंटरनेट बैंकिंग का इससे कोई संबंध नहीं है, ये तो जो केंद्रीय बैंक होते हैं वो आरबीआई की जब मॉनेटरी पॉलिसी होती है तब उसमें डिसाइड किया जाता है कि क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाना है नहीं बढ़ाना, तो ये वहां से संबंधित है, इससे कोई संबंध इसका नहीं है। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को वर्ष 1970 के दशक में किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो यूनिक्स जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको किसने विकसित किया है? बेल लैब्स के द्वारा इसको विकसित किया गया है, ऑप्शन डी। एक ऑप्टिकल करेक्टर रीडर यानी OCR, तो ऑप्टिकल करेक्टर रीडर किसका उदाहरण है? तो ये एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है, ठीक है, इनपुट डिवाइस, ठीक है। करेक्टर रीडर से आप समझ सकते हैं, रीड मतलब कुछ पढ़ेगा ये, तो यानी कुछ पढ़ेगा तो मतलब कुछ इनपुट लेगा, ठीक है, तो ये इनपुट का उदाहरण है। जैसे आपका बारकोड रीडर होता है उस तरीके से आप इसे समझ सकते हैं। अब देखते हैं यूपी स्पेशल। उत्तर निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, तो आईआईटी उत्तर प्रदेश में कहां पर है? आईआईटी है कानपुर। अगर बात करें ट्रिपल आईटी की, Indian Institute of Information Technology, तो वो कहां पर है? वो इलाहाबाद में स्थित है। बात करें अगर कानपुर में दो इंस्टीट्यूट और बहुत फेमस है, एक तो आपका चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय है, वो भी बहुत पूछता है, और क्योंकि वो उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना कृषि विश्वविद्यालय है, याद रखिएगा सन 1975 में उसकी स्थापना हुई है। कानपुर में और क्या है आपका दलहन शोध संस्थान है, sugar sorry pulses research institute है। इसके अलावा Indian Institute of Sugar Technology भी कानपुर में स्थित है।
आगे चलते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले निम्नलिखित चार जिलों का सही अवरोही क्रम है। तो ये प्रश्न भी रिपीटेड है, पहले एग्जाम में आ चुका है। तो गौतम बुद्ध नगर, कानपुर, औरैया, इटावा, ठीक है। तो ये मुझे याद ही था उस समय से, ये आपका ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होगा। उत्तर प्रदेश सरकार की एक जिला एक उत्पाद योजना का उद्देश्य उत्तर प्रदेश में किसको प्रोत्साहित करना है? तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट आपको पता है, स्वदेशी और विशेष उत्पाद जो किसी पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया से आते हैं उसको प्रमोट करना है। तो अलग अलग जिलों में इसमें अलग अलग प्रोडक्ट को चुना गया है। उत्तर प्रदेश किसान मित्र योजना का कब आरंभ हुआ था? ये भी रिपीटेड प्रश्न है पूरा, इन्होंने ये वहां से परीक्षा वाणी से उठा लिया है। तो ये आपकी जो योजना शुरू की गई है ये 18 जून 2001 को शुरू की गई थी, ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल थी श्रीमती सरोजनी नायडू जी। कब से कब तक? उन्नीस सौ सैंतालीस से दो हजार, सॉरी, उन्नीस सौ उनचास तक, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक। उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। तो ये मैं आपको दो से तीन बार तक बता चुका हूं। चित्रकूट में क्या नाम है? जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय। भोटिया बाराबंकी, बुक्सा बिजनौर, राजी गोरखपुर, थारू बांदा। तो इसमें आपसे पूछा है कि कौन सी सही मैचिंग है। तो इसमें देखिए बुक्सा जो ट्राइब होती है वो बिजनौर और आगरा जनपद में मिलेगी। थारू आपकी उत्तर प्रदेश की तराई बेल्ट में और स्पेशली उत्तराखंड में भी हमें ये खटीमा, बनबसा इधर वाले जो क्षेत्र हैं यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, ठीक है। अगर बात करें भोटिया की तो भोटिया आपको बुग्याल्स वगैरह जो गढ़वाल में है, ठीक है, गढ़वाल में देखने के लिए मिलेंगे। और बात करें थारू तो मैं आपको बता चुका हूँ उत्तर प्रदेश की तराई बेल्ट और उत्तराखंड में मिलते हैं। इसके अलावा राजी जो जनजाति है, राजी भी आपकी उत्तराखंड की जनजाति। गोदान किसके द्वारा लिखा गया? तो गोदान तो बहुत फेमस जो हमारे जिन्हें कालजयी उपन्यासकार बोला जाता है, मुंशी प्रेमचंद जी। और इनके अलावा और बहुत सारी हैं, देखिए सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, निर्मला, कायाकल्प, गबन, मंगलसूत्र, कर्मभूमि, संग्राम, करबला, प्रेम की वेदी, ये सारे कुछ इसके एग्जाम्पल हैं प्रेमचंद जी के द्वारा लिखे। निम्नलिखित में से किसने लखनऊ के सांस्कृतिक क्रियाकलापों में योगदान नहीं दिया था? तो किसके द्वारा नहीं दिया गया है? तो मेहंदी ने लखनऊ के सांस्कृतिक क्रियाकलापों में योगदान नहीं दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश में किस धर्म के अनुयायी सबसे कम है? तो सबसे कम देखिए ऑब्वियस है, पारसी धर्म के लोग हमारे यहाँ बहुत ज्यादा नहीं है। पारसी ज्यादातर आपको गुजरात कोस्ट वगैरह पे, मुंबई में इधर काफी मिलते हैं। शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से किस राज्य के विरुद्ध था? तो देखिए ये था आपका कलिंजर के विरुद्ध, ठीक है, कलिंजर के विरुद्ध। और यहीं पर देखिए एक बारूद फट गया था जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी और दोबारा से औरंगजेब को वापस आने का मौका मिल गया था और वो सरहिंद की लड़ाई में 1555 में सिकंदर सूरी को हराता है और दोबारा से मुगलों का शासन भारत में स्थापित हो जाता है। और लेकिन वो 1556 में फिर से उसकी डेथ हो जाती है अपनी लाइब्रेरी शेर मंडल से गिरकर, ठीक है। तो कलिंजर का किला इस समय आप देखेंगे तो बांदा जनपद में पड़ता है ये, ठीक है। आगे चलते हैं।
सूची को हमें एक और दो से मिलाना है। तो एयरपोर्ट दिए हैं, हिंडन एयरपोर्ट आपका गाजियाबाद में स्थित है, ठीक है, एयरफोर्स का बेस भी है ये। इसके अलावा बात करें चकेरी, तो चकेरी आपका कानपुर में है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करेंगे फुर्सतगंज आपका रायबरेली का है और बमरौली इलाहाबाद का है, तो इसको मिला लीजिए, ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही बैठेगा। कोटा कहाँ पर है? राजस्थान में है। तारापुर महाराष्ट्र में है, काकरापार गुजरात में है, नरौरा उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश का एकमात्र ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है। उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे से ये चार सौ चालीस, चार सौ चालीस मेगावाट की इसमें दो यूनिट लगी हुई। तो कौन सा इसमें सही होगा 93 का? Option B. Software and business process outsourcing यानी बीपीओ वगैरह का सबसे बड़ा केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में देखिए सबसे ज़्यादा इस समय जो सर्विसेज सेक्टर डेवलप है वो है नोएडा में, ठीक है। नोएडा में बहुत बड़ी बड़ी एमएनसी है, टेक महिंद्रा, एचसीएल, इंफोसिस, इन सब के ऑफिस आपको नोएडा में मिलेंगे। उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 1960 में इसकी स्थापना की गई है। ये इंपॉर्टेंट है, देखिए ये भी दो से तीन एग्जाम्स में मैंने अब तक देख लिया है आया हुआ, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहां पर स्थित है? तो कैड इसे बोला जाता है, मैंने आपसे कहा था कैड और कैम यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन और कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग, इन दोनों को याद रखिएगा, इस नाम का फुल फॉर्म भी आता रहता है। तो कहां पर है ये? लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो ये भी आया हुआ प्रश्न है, रामगंगा बांध आपका सबसे ऊंचा है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? ठीक है, याद रखिएगा पेयजल, सिंचाई नहीं पूछ रहा, ड्रिंकिंग वाटर आपसे प्रोजेक्ट पूछ रहा है, तो गोकुल बैराज परियोजना, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश की काला नमक प्रसिद्ध प्रजाति है, तो काला नमक चावल आपको पता है सिद्धार्थनगर वगैरह में काफी होता है और ये चावल यानी धान की एक प्रजाति है, इसे भगवान बुद्ध का उपहार भी माना जाता है उस क्षेत्र में। उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है, तो मैं आपको बता चुका हूं खरीफ फसलें वो होती है जिनको ग्रोथ के टाइम पर या बढ़ोतरी के टाइम पर किसकी आवश्यकता होती है, ज्यादा पानी की आवश्यकता होती है। तो ये कौन सी होंगी आपकी? मानसून कब आता है हमारे यहाँ? जून जुलाई में आता है, तो उसी दौरान इनकी बुआई स्टार्ट की जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट फसल कौन सी है? राई, क्योंकि सॉरी राइस यानी चावल, जो कि एक बहुत वाटर इंटेंसिव क्रॉप है। ठीक है, तो यही देखिए हमारे आज के सारे प्रश्न थे जो इससे संबंधित थे। आई होप आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आया होगा। अभी इसके लगभग आठ प्रैक्टिस सेट और बचे हैं, तो वो भी मैं आपको जल्दी जल्दी कराऊंगा, ताकि हम और कोई बुक अगर मार्केट में अवेलेबल होगी तो वो भी हम कवर कर लेंगे। उत्तर प्रदेश देखिए स्पेशल के लिए मैं दो वीडियो बना चुका हूँ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप उनको जरूर देखिएगा। प्लेलिस्ट में परीक्षा वाणी का एक उत्तर प्रदेश स्पेशल का एमसीक्यू का वीडियो है और एक UPSSSC का लगभग 290 क्वेश्चन का एमसीक्यू का वीडियो है, उन दोनों को देख लीजिए, काफी अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, तो थैंक यू सो मच.